नासा के ट्रांजिटिंग एक्सो प्लैनेट सर्वे सेटिलाइट के चरिये अंतरिक्ष में एक मल्टी प्लैनेट सिस्टम का पता चला है ये सिस्टम प्रत्वी से केवल 33 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है इसमें प्रत्वी के आकार के दोग्रह मौजूद हैं इस मल्टी प्लैनेट सिस्टम के केंदर में एक छोटा और थंडा एम ड्वार्फ तारा है जिसका नाम है 8,60,655 मिट के खगोलविदों का कहना है कि इसमें प्रत्वी के आकार के दोग्रह भी मौजूद है खोजकरताओं का कहना है जादत अपमाद की वजह से सदह पर पानी नहीं है पहला ग्रह हद दोलाग साथ हजार छेसो पच्पनत जो हर 2.8 दिन में तारे की परिक्रमा करता है ये प्रत्वी से करीब 1.2 गुना बढ़ा है दूसरा ग्रह जो बाहर की तरफ है वहे हद दो लाग साथ हजार छेसो बच पनट ये हर 5.7 दिन में तारे की परिक्रमा करता है ये प्रत्वी से 1.5 गुना बड़ा है इसके अलावा ये भी पता चला है कि ये दोनों ग्रह चटान के समान है मल्टी प्लैनेट सिस्टम की खोज से वैग्यानिक हासे उत्साहित हैं वैग्यानिकों का मानना है कि इस सिस्टम से प्रत्वी के आसपास के इलाकों को बेहतर धंट से समझने में मदद मिलेगी कैलिफोर्निया के पासादेना में अमेरिकन एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी की बैठक में वैग्यानिक खोज के नतीजों के बारे में बताएंगे रिसर्च टीम के एक सदस्से मिशिल कुनी मोटो का कहना है कि इस सिस्टम में दोनों ग्रहों को उनके तारे की चमक की वज़ए से वायमंडली अध्यान के लिए सबसे अच्छा लक्ष माना जा रहा है इन ग्रहों के चारों तरफ का वातावरन कैसा है क्या यहाँ पानी है या यहाँ कार्बन आधारित प्रजातियां है इन सभी सवालों के जवाब खोजने के लिए वैग्यानिक अब इनका अध्यान करेंगे दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद